हेलो दोस्तों, punjabi fashion designer में आपका स्वागत करते हैं और aaj ki video me hum सीखेंगे हैवी साइज़ के प्लाजो पैंट की कटिंग करने का तरीका, जिसमें ना तो हमारा आसन खींचेगा और ना ही पैंट पीछे से खींचेगी और ना ही इसकी मोहरी घूमेगी। एकदम परफेक्ट तरीके से हमारी ये plazzo ki cutting बैठेगी। तो चलिए दोस्तों, किस तरीके से हमने इसकी कटिंग करनी है आपको बताते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप इसका मेजरमेंट समझ लेंगे तो आपको कटिंग समझने में काफ़ी आसानी रहेगी। तो मेजरमेंट आप समझ लें, लंबाई है 36 इंची, कमर है 41 इंची, हिप है 46 इंची, थाई है 27 इंची और इसकी मोरी है 14 इंची। दोस्तों ये हो गया हमारा मेजरमेंट और इसी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग हम इसकी कटिंग करेंगे। तो चलिए दोस्तों, किस तरीके से कटिंग करनी है आपको बताते हैं। तो दोस्तों, प्लाजो के लिए हमने इस शेप की शेप पट्टी लेनी है बस, और उसके अलावा हमने कोई भी पट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी शेप पट्टी से हमारी पूरी plazzo ki cutting हो जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख लें, कपड़े को हमने इस तरीके से डबल लेयर में बिछाया है और इधर हमारा फोल्ड वाला हिस्सा है। टोटल हम अरज के हिसाब से हमने कपड़े को बिछाया है। तो सबसे पहले हमने ऊपर में एक सीधा मार्क देना है। अब देखिए दोस्तों, ऊपर में हमारा 1.5 इंची का बेल्ट लगेगा। तो इस मार्क के पास में 1 इंची हमने इंची टेप को इस तरीके से रखना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने 1 इंची इंची टेप को रखना है और लंबाई का मार्क लगाना है। लंबाई है 36 इंची, तो 36 इंची में यहाँ पर मार्क लगाएंगे और 2 इंची हमने यहाँ मोहरी की मार्जिन देनी है। तो 2 इंची बढ़ाकर हमने मोहरी का मार्क लगाना है। अब देखिए दोस्तों, इंची टेप को आपको इसी तरीके से रखे रहना है, कहीं हिलाना डुलाना नहीं है। अब मार्क लगाएंगे दोस्तों हम आसन का। तो देखिए दोस्तों, आसन का मार्क हमें किस तरीके से लगाना है इसे भी आप अच्छी तरीके से समझ लें। तो यहाँ पर हमारे जो हिप का जो साइज़ है वो है 46 इंची, तो इसका हम यहाँ पर चौथाई लेंगे जो कि हमारा होगा 11.5 इंची, और इसमें हमने 2 इंची प्लस करना है, तो ये हमारा हो जाएगा 13.5 इंची। तो 13.5 इंची में हमने यहाँ पर आसन का मार्क लगाना है। तो देखिए दोस्तों, जितना भी आपका हिप का साइज रहे उसका आपको चौथाई ले लेना है और उसके बाद में 2 से 2.25 इंची उसमें प्लस कर कर आसन का मार्क लगा देना है। किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होगी आसन में। तो यहाँ पर हमने आसन का मार्क लगा दिया है। अब इस आसन वाले मार्क से हमने नीचे की तरफ 3.5 इंच का एक मार्क और लगाना है। तो दोस्तों ये मार्क हम लगा रहे हैं प्लाजो की थाई का, क्योंकि यहीं से हमने थाई को तैयार करना है। अब सभी मार्क को हम सीधा करेंगे।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने सभी मार्क को सीधा कर दिया है। अब यहाँ पर हम ऊपर की तरफ आएंगे आसन वाले मार्क के पास में, और यहीं पर ही हमने आसन को भी तैयार करना है और हिप को भी तैयार करना है। तो यहाँ पर हमारे कपड़े के किनारे वाला हिस्सा है, तो इससे हमने हाफ इंची आगे की तरफ बढ़ाकर एक मार्क लगाना है इस तरीके से। अब यहाँ पर हमने हिप को तैयार करना है। तो हिप हमारी है छियालीस इंची, इसका हम यहाँ पर चौथाई लेंगे जो कि हमारा होगा साढ़े ग्यारह इंची। तो साढ़े ग्यारह इंची में यहाँ पर मार्क लगाएंगे, देखिए दोस्तों इस तरीके से। और उसके बाद में हमने डेढ़ से पौने दो इंची लूजिंग देनी है। इसमें हमारा यहाँ वाला टक्स भी आएगा और दोनों तरफ की हमारी मार्जिन भी आएगी। अब इस मार्क से हम पौने दो इंची और आगे की तरफ बढ़ेंगे। तो यहाँ पर हमने आसन की गोलाई देनी है। तो देखिए दोस्तों, टोटल यहाँ से यहाँ तक अगर नापेंगे तो ये हमारा साढ़े तीन इंची बढ़ता है। वैसे अगर आप शॉर्टकट तरीके से ये मार्क लगाना चाहते हैं तो वो भी हम आपको बता देते हैं। तो हिप हमारी है छियालीस इंची, तो इसका हमने चौथाई लेना है जो कि हमारा होगा साढ़े ग्यारह इंची। साढ़े ग्यारह इंची मार्क लगाना है और उसके बाद में यहाँ से साढ़े तीन इंची से बढ़ाकर मार्क लगा देना है और उसके बाद में यहाँ से पौने दो इंची पीछे आसन की गोलाई का यहाँ पर हमारा मार्क लगेगा। अब हमने इंची टेप को इस तरीके से मिडिल करना है इस मार्क तक का, और यहाँ पर दोस्तों मिडिल का मार्क लगाना है इस तरीके से। अब देखिए दोस्तों, अब हमने इस मार्क के पास में आना है और स्केल को इस तरीके से बैठाना है और एक सीधा मार्क दे देना है और यहाँ पर हमने आसन की गोलाई दे देनी है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने आसन की गोलाई दे दी है। अब हम ऊपर की तरफ आएंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारी जो कमर है वो है इकतालीस इंची। तो इकतालीस इंची हम यहाँ लिखते हैं। इसका हमने चौथाई लेना है जो कि हमारा होगा सवा दस इंची, और इसमें हमने हाफ हाफ इंची दोनों तरफ की मार्जिन भी ऐड करनी है। तो ये हमारा हो जाएगा सवा ग्यारह इंची। तो यहाँ से हमने सवा ग्यारह इंची में मार्क लगाना है और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हमने डेढ़ से पौने दो इंच का एक मार्क और लगाना है, जिसमें हमारी यहाँ की टक्स की मार्जिन होगी। अब इस मार्क को इस मार्क से मिलाना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने सेप पट्टी को लेना है और इसे इस तरीके से गोलाई में बैठाना है और मार्क लगा देना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको शेप को भी ध्यान देना है, क्योंकि सही शेप से जो भी कटिंग होती है वो सही तरीके से बैठती है। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से शेप दे दी है। अब हमने मिडिल वाले मार्क को यहाँ पर नापना है, यहाँ से यहाँ तक का। तो ये हमारा आ रहा है आठ इंची। तो आठ इंची हमने नीचे की तरफ मार्क लगाना है तो अगर आपका कपड़ा उस तरफ कम रहता है तो ये मार्क आप थोड़ा सा इधर भी कर सकते हैं, लेकिन हमारा कपड़ा काफ़ी अच्छा है, अरेज भी काफ़ी अच्छी है, तो हमने यहाँ पर आठ इंची में इस तरीके से यहाँ के इसके सेंटर से मार्क लगा दिया है। अगर आपका कपड़ा कम है तो इस तरीके से मार्क ना लगाएं, थोड़ा सा इस मार्क को इस तरफ एक से डेढ़ इंची घसका भी सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर पैंट की बनावट को पूरा सीधा रखना है, क्योंकि इससे हमारी जो मोहरी रहती है वो काफ़ी अच्छे तरीके से बैठती है। तो यहाँ पर हमने इसके सेंटर का मार्क दे देना है। तो आठ इंची में हमने यहाँ पर मार्क लगाया है, तो आठ इंची हम यहाँ पर भी मार्क लगाएंगे। अब तीनों मार्क को हमने मिलाना है स्केल से। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपको मिला देना है। अब देखिए दोस्तों, हमारे मोहरी का नाप है चौदह इंची, इसका हम आधा लेंगे जो कि हमारा होगा सात इंची, और इसका भी हम आधा लेंगे जो कि हमारा होगा साढ़े तीन इंची। तो इस मार्क से साढ़े तीन इंची हमने इस तरफ मार्क लगाना है और इस मार्क से साढ़े तीन इंची हमने इस तरफ मार्क लगाना है। तो टोटल हमारा जो मार्क होगा वो होगा सात इंची, क्योंकि चौदह इंची हमारी मोहरी है तो सात इंची में हमने यहाँ पर मार्क लगा दिया है। अब मार्क लगाएंगे दोस्तों हम थाई का। तो थाई का मार्क दोस्तों किस तरीके से लगाना रहता है इसे भी समझ लें। तो थाई हमारी है सत्ताईस इंची, इसका हम आधा लेंगे जो कि हमारा होगा साढ़े तेरह इंची। तो साढ़े तेरह इंची का भी हम यहाँ पर आधा लेंगे जो कि हमारा होगा पौने सात इंची। तो इस मिडिल वाले मार्क से हमने पौने सात इंची आगे की तरफ मार्क लगाना है और इस मिडिल वाले मार्क से पौने सात इंची हमने इस तरफ मार्क लगाना है। तो देखिए दोस्तों, थोड़ा सा आपको यहाँ पर मैथमेटिक्स यूज करना पड़ेगा अगर सही कटिंग समझना चाहते हैं तो। अब हमने इस मार्क को इस मार्क से मिलाना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से मिलाना है। फिर हमने इस मार्क को इस मार्क से मिलाना है। अब देखिए दोस्तों, अब इस मार्क को इस मार्क से मिलाना है। तो उसके लिए हमने यहाँ पर सेप पट्टी को इस तरीके से बैठाना है, देख ले दोस्तों, और मार्क लगा देना है। इसी तरीके से दोस्तों आपको सेप पट्टी को इस तरह भी बैठाना है। जहाँ पर आपकी बैटरी रहे दोस्तों वहीं पर आप इसे बैठाकर मार्क लगा दें। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने मार्क लगा दिया है। अब यहाँ पर हम टक्स का मार्क लगाएंगे। तो इस मार्क को हमने ऊपर की तरफ एकदम सीधा लेकर जाना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम एकदम सीधा लेकर जाएंगे ऊपर की तरफ। अब यहाँ पर हमारा डेढ़ से पौने दो इंची का टक्स की मार्जिन थी, तो डेढ़ से पौने दो इंची हमने यहाँ पर टक्स की मार्जिन देनी है और यहाँ पर हम इसे मिला देंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे प्लाजो पैंट के सामने पल्ले का मार्क लग गया है। अब इसी मार्क से हमने इसकी कटिंग भी कर देनी है। तो टोटल हमने मार्क से इसकी कटिंग करनी है दोस्तों।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने इसकी कटिंग कर दी है। अब हम पीछे पल्ले की कटिंग करेंगे इसी को बैठाकर। तो यहाँ पर हमारा कपड़ा है दोस्तों, तो हमने इस तरीके से इसे बिछाना है। अब देखिए दोस्तों, पीछे पल्ले की कटिंग किस तरीके से होती है इसे भी समझ लें। अब यहाँ पर दोस्तों हमने कपड़े को थोड़ा ऊपर की तरफ घसकाना है। क्या होता है दोस्तों, कपड़े को भी हमने बचाना है, इसका भी हमें ध्यान रखना दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, पैंट का जो सामने का पल्ला है, जहाँ बैठ रहा है दोस्तों वहाँ हमने बैठाना है। कोई बहुत से लोग क्या होता है दोस्तों, इस तरीके से बैठा देते हैं, बहुत से लोग एकदम इससे सटा कर बैठा देते हैं। तो इस तरीके से नहीं बैठाना है दोस्तों। अगर आप इस तरीके से बैठाएंगे तो आपकी मोहरी घूमेगी, आसन में खिंचाव आएगा, पीछे का पल्ला खींचेगा। तो पैंट को आपको एकदम सीधे की तरफ इस तरीके से बैठाना है। तो देख ले दोस्तों, इस तरीके से आपको सीधे की तरफ बैठाना है। नहीं समझ में आता है दोस्तों तो इस मिडिल वाले मार्क से यहाँ तक का नापना है आठ इंची, जो कि हमने सामने की तरफ में नापा था, उसी तरीके से आठ इंची हमने इस तरफ भी नापना है। कपड़ा अधिक है तब, कपड़ा कम है तो दोस्तों मोहरी को आप इधर भी घसका सकते हैं। क्या करें, उस समय मजबूरी रहती है। जब कपड़ा अधिक है तो हमने अच्छी तरीके से ही कटिंग करनी है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने यहाँ पर इसे बैठा दिया है। अब देखिए दोस्तों, कहाँ कहाँ पर हमने कितनी कितनी मार्जिन बढ़ानी है, इसे भी आप अच्छी तरीके से समझ लें। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम आएंगे पहले मोहरी के पास में। तो यहाँ पर हमने डेढ़ इंच की मार्जिन पीछे पल्ले में बढ़ानी है। तो डेढ़ इंची का मार्क लगाएंगे, एक सीधा मार्क लगाएंगे, फिर इस तरीके से हमने डेढ़ इंची का मार्क लगाना है। और यहाँ पर दोस्तों हमने सवा दो इंची की मार्जिन बढ़ानी है, तो सवा दो इंची का मार्क लगाएंगे दोस्तों, एक सीधा मार्क देंगे, फिर हम सवा दो इंची का मार्क लगाएंगे। ये अब यहाँ पर हमने थाई का भी मार्क लगाना है। तो दोस्तों थाई का मार्क किस तरीके से लगाना है इसे भी समझ ले। तो हाफ हाफ इंची हमारी दोनों तरफ मार्जिन दबती है, तो हाफ हाफ इंची छोड़कर हम यहाँ पर थाई को नापेंगे। तो ये हमारी आ रही है पौने तेरह इंची। तो फिर हमने इसी हाफ इंची मार्जिन को छोड़कर पौने तेरह इंची इंची टेप को इस तरीके से रखना है और थाई का मार्क लगाना है। तो थाई दोस्तों कितनी है हमारी है सत्ताईस इंची। तो पौन इंची हमने यहाँ पर इसे बढ़ा देना, क्योंकि पौन इंची हमारी यहाँ पर मार्जिन दबती है। तो पौन इंची हमने बढ़ा कर यहाँ पर मार्क लगाना है। इस तरीके से एक सीधा मार्क लगा देंगे। फिर अब हमने सेप पट्टी से दोनों मार्क को मिलाना है। कभी-कभी दोस्तों ये मार्क थोड़ा सा आगे पीछे भी हो जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं, सेप पट्टी जहाँ पर बैठ रही रहे उसी तरीके से आप मिला सकते हैं। तो थोड़ा सा ये मार्क आगे की तरफ भी हो जाएगा, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये थाई को आपको एकदम सही तरीके से मिलाना है।
अब हमने सेप पट्टी को नीचे की तरफ इस तरीके से गोलाई में बैठाना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने यहाँ पर मार्क लगा दिया है। अब हमने यहाँ पर दोस्तों दो इंची का मार्क लगाना है इस तरीके से। अब हमने इस तरफ आना है और यहाँ पर दोस्तों हमने ढाई से पौने तीन इंची का मार्क लगाना है। अब देखिए दोस्तों, जितनी हैवी साइज़ की आप कटिंग कर रहे हैं तो इसे भी आपको उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या होता है दोस्तों, इसे उठाते नहीं हैं बहुत से लोग और आसन से खींचने लगती है, पीछे से पैंट खींचने लगती है। तो दोस्तों इसे उठाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। ढाई से पौने तीन इंची हमने यहाँ पर उठाया है। अगर कम साइज़ रहे तो दोस्तों आप ढाई इंची दे सकते हैं, अगर और कम है तो सवा दो इंची दे सकते हैं, और कम है तो दो इंची दे सकते हैं। तो कम और ज़्यादा जैसे जैसे होते जाए ये मार्क आपको थोड़ा सा बढ़ाते और घटाते रहना है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर पौने तीन इंची का मार्क लगा दिया है। अब हमने इसे इस तरफ से मिलाना है। तो देखिए दोस्तों, जितना भी प्लाजो का नॉलेज है वो हम आपसे शेयर कर रहे हैं ताकि आपको किसी तरीके की कोई दिक्कत ना हो कटिंग करने में और सिलाई करने में। अब हमने इस मार्क को मिलाना है स्केल से इस तरीके से और यहाँ पर हमने इसकी गोलाई देनी है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे पीछे पल्ले का मार्क लग गया है। अब यहाँ पर भी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो सामने पल्ले में हमारी यहाँ पर टक्स रहेगी और पीछे पल्ले में हमारी यहाँ पर इलास्टिक रहेगी। तो इलास्टिक के लिए हम यहाँ पर अलग से तीन इंची पट्टी यहाँ पर सिलाई करने समय में जोड़ेंगे और सामने में हमारा डेढ़ इंची का बेल्ट लगेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर सिलाई करने समय इस चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखें। अब यहाँ पर दोस्तों हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इसी मार्क से हमने इसकी कटिंग कर देनी है। इधर भी हमने इसी मार्क से कटिंग कर देनी है। साइड में हमने यहाँ पर हाफ इंच की मार्जिन दोस्तों बढ़ाकर कटिंग कर देनी है। अगर कोई बिगिनर है दोस्तों तो आप यहाँ पर एक से डेढ़ इंची मार्जिन बढ़ाकर ज़रूर कटिंग करें। क्या होता है दोस्तों कि बिगिनर लोग के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है जब उन्हें बढ़ानी रहती है पैंट को, तो क्या होता है नाप लेने में कभी काफ़ी दिक्कत होती है, उनको नाप सही तरीके से नहीं ले पाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम बताना भूल गए हैं, यहाँ से आप डेढ़ इंची ऊपर से, से और यहाँ पर एक इंची, फिर नीचे में जाकर हाफ इंची की मार्जिन कर दें। लेकिन हम कंफर्म है दोस्तों कि ये हमारी थाई एकदम परफेक्ट आएगी। तो यहाँ पर हमने हाफ इंची ही मार्जिन रखी है। क्या होता है दोस्तों, ज़्यादा मार्जिन देने से भी पैंट हमारी बैठती नहीं है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर इस तरफ से इसकी कटिंग कर ली है। अब साइड में हमने इसी के बराबर में इसकी कटिंग कर लेनी है।
तो दोस्तों ये हमारी कटिंग यहाँ पर कंप्लीट हुई है दोस्तों, और ये कटिंग दोस्तों कहीं से भी आपकी खींचेगी नहीं, ना तो इसकी मोहरी आपकी घूमेगी, ना ये आसन से खींचेगी, ना पीछे पल्ले से खींचेगी। एकदम परफेक्ट तरीके से हमारी ये प्लाजो पैंट बैठेगी शरीर में जाने के बाद में। तो दोस्तों ये कटिंग कैसी लगी ये हमें ज़रूर बता दें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और भी कोई तरीके का क्वेश्चन रह गया हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद, थैंक यू.